तो पंडित जी, अगर किसी की कुंडली में मंगल ग्रह ही कमजोर हो तो उसे क्या उपाय करने चाहिए, और साथ ही ये भी बताइए कि उसके क्या कुप्रभाव पड़ते हैं और उन कुप्रभावों को भगवान हनुमान की आराधना करके कैसे दूर किया जा सकता है।
क्रोधो पराक्रमो भौमः, क्रोध और पराक्रम का कारक ग्रह अगर कोई है तो वो मंगल है, और साहस का भी पराक्रम ग्रह अगर कोई ग्रह है तो मंगल है। जिन लोगों की जन्म कुंडली में मंगल निर्बल हो, उन्हें अगर आप 2 किलोमीटर मार्केट में भी जाने के लिए अकेले कह दीजिए तो भी वो 10 बार सोचेंगे कि कोई मेरे साथ चले। अगर उन्हें ट्रेन से कोई यात्रा करने के लिए कह देंगे तब भी वो तैयार नहीं होंगे, उनके साथ कोई चले। हवाई जहाज़ की यात्रा की तो बात ही छोड़ दीजिए, क्योंकि मंगल अगर निर्बल होगा, मंगल अगर नीच राशि और नीचांशक में होगा, मंगल अगर पापक ग्रहों से पीड़ित होगा, मंगल अगर पापक ग्रहों से दृष्ट होगा, तो साहस और पराक्रम ये दोनों को शरीर से समाप्त कर देगा और भाई बहनों से ऐसे व्यक्ति को कभी सुख नहीं मिलेगा। और अगर छठे भाव में हो जाए मंगल या छठे भाव के स्वामी से संयोग बना ले, तो ऐसे लोगों को कम उम्र में ही शुगर और ब्लड प्रेशर जैसी बीमारियां भी परेशान करने लगती हैं। और मंगल अगर लग्न में, चतुर्थ में, सप्तम, अष्टम, द्वादश में हो और ये मांगलिक दोष कहीं से निरस्त न हो रहा हो, तो एक तो विवाह में देर होती है और दूसरे विवाह होने के बाद अगर मांगलिक लड़की न हो या मांगलिक लड़का न हो, जीवन साथी मांगलिक न हो, तो उसके जीवन में भी दिक्कतें आती हैं। मंगल के दोष को दूर करने के लिए मंगल के वैदिक मंत्रों का 10 माला रोज जप करना चाहिए। ओम अग्निर्मूर्धा दिवः ककुत्पतिः पृथिव्या अयम अपाग्वं रेताग्वं सिजिन्वती, या ओम धरणी गर्भ संभूतम विद्युत कांत समप्रभम कुमारम शक्तिहस्तम च मंगलम प्रणमाम्यहम। इस मंत्र का भी 10 माला जप 50 दिन करने पर मंगल काफ़ी हद तक अच्छी स्थिति में आता है। और हनुमान जी मंगलवार के अधिष्ठित देवता हैं। हनुमान जी का जन्म भी मंगलवार को ही हुआ है, इसलिए मंगलवार के दिन हनुमान जी को सिंदूर और तेल का चोला चढ़ाना चाहिए। मंगलवार के दिन हनुमान जी की विधिवत पूजा करनी चाहिए, मालपुए का भोग लगाना चाहिए और हो सके तो मंगलवार का व्रत करना चाहिए। और मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा का 100 बार पाठ करने से किसी प्रकार का mangal dosh समाप्त होता है। जय मां विंध्यवासिनी।